पांचवे नंबर पर पहुँचा तो पचीज करोर देशवासी गरीबी से बाहर निकलने में सफल हुए और मैं आपको गारंटी देता हूँ जब भारत दुनिया में नंबर तीन पर पहुँचेगा तो देश में गरीबी तो दूर होगी लेकिन साथ साथ एक सामर्थवान शसक्त मध्यंबर्ग देश को नई उर्जा देता होगा आज पुरा देश कह रहा है तीसरी बार तीसरी बार तीसरी बार चार जून चार जून चार जून साथियों मैंने लाल कीले से कहा था यही समय है सही समय है भारत का समय आ गया है भारत चल पड़ा है आज भारत में तेजी से आदूनिक इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है आज भारत इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्मान पर अभूत पुर्वन निवेश कर रहा है आज हर सेक्टर में नव जवानों के लिए अंगिनत नए आउसर बन रहे हैं आज बेश की नारी शक्ति नए संकल्पों के साथ आगे आ रही है आज भारत की साथ दुनिया भर में भारत की साथ नई उचाई पर है इतना ही नहीं पूरी दुनिया भारत को भरोसे से देख रही है हमारी सरकार भी तीसरे कारकार की तैयारी में अभी से जुट गई है हम आने वाले पांच साल का रोड मैप बना रहे हैं नई सरकार मनने के बाद पहले सो दिनों में हमें कौन-कौन से बड़े फैसले लेने हैं इस पर तेजी से काम चल रहा है पिछले दस वर्षों में विकास का जो मॉमेंटम बना वो अब और तेजी से आगे बढ़ेगा इन दस वर्षों में तो आपने विकास का ट्रेलर ही देखा है अभी तो हमें देश को बहुत आगे लेकर जाना है भाई यर्भाना मोदी को आज की पिड़ी के साथ ही आने वाली पीडियों की भी चिंता है देश की आने वाली पीडियों को पुरानी चुनवतियों में अपनी उर्जा ना खपानी पड़े मैं इसके लिए भी काम कर रहा हूं एंडियों सरकार के दस साल का रिपोर्ट कार आपके सामने है